अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुवैत से कुछ अपडेट आ रहा है फ़्लाइट और एयरपोर्ट को लेकर के, ख़ासतौर से जो लोग अभी कुवैत से सफ़र जाना चाहते हैं। आपको बता दें कि 2022 के अंदर कुवैत में एंट्री को लेकर के एक नया guidelines update जारी किया गया है। जैसे कि कुछ दिन पहले ही जारी किया गया है कि आपको यानी कि जो काउंटर है, लगेज वाला काउंटर एक घंटा पहले बंद हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक और अपडेट जारी किया गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, passenger are not accepted at departure gate before twenty minute before departure. ये दोस्तों 20 मिनट वहाँ के लिए कहा गया है कि जो लोग एयरपोर्ट के अंदर एंट्री कर लेते हैं, सामान वगैरह उनका चला जाता है कार्गो यानी कि एयरलाइंस के अंदर, उनके बाद वो लोग एयरपोर्ट के अंदर या फिर एयरपोर्ट के अंदर जो मार्केट वगैरह है वहाँ पे शॉपिंग करते हैं कि अभी टाइम है डिपार्चर में यानी कि फ़्लाइट टेकअप होने में, तो वो लोग जो है काफ़ी लेट कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि कम से कम आपको 20 यानी कि 30 मिनट पहले ही आपको वहाँ पे जाना है, नहीं तो ये 20 मिनट से पहले पहले गेट बंद हो जाएगा। पहले ऐसा नहीं था, बल्कि अनाउंसमेंट करके सभी पैसेंजर को बुलाया जाता था, लेकिन अभी कुछ नया guidelines जारी किया गया है जिसके तहत आपको ज़रूरी है कि वहीं पर रहना होगा। उनके बाद जो गेट है वो बंद हो जाएगा, उनके बाद आपको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों ये बड़ी अपडेट है कुवैत इंटरनेशनल फ़्लाइट को लेकर के। जो लोग भी सफ़र जाते हैं इन बातों को ध्यान रखें। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि सब कुछ यानी कि फ़ाइनल होने के बाद वो लोग सो जाते हैं, नींद में आ जाते हैं, तो उन लोगों के लिए काफ़ी ये इंपॉर्टेंट अपडेट है। कुवैत से अगली अपडेट दोस्तों बांग्लादेशियों के लिए बहुत ही अच्छा अपडेट है। यहाँ पे बता दें सबसे पहले कि कुवैत के अंदर तकरीबन दो लाख अट्ठावन हज़ार बांग्लादेशी रहता है, जिस जिसके अंदर 86,000 डोमेस्टिक वर्कर है, फीमेल है, 99% मैन है। तो यहाँ पे अच्छी अपडेट ये है कि बता दें बांग्लादेशी को एकामा रिन्यूअल करने के लिए फिंगरप्रिंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, वो लोग डायरेक्ट ऑनलाइन अपना एकामा को रिन्यूअल करवा सकते हैं, क्योंकि इस टाइम में जितने भी अकामा है वो तकरीबन ऑनलाइन रिन्यूअल होता है, इसीलिए किसी का भी यानी कि फिंगरप्रिंट ज़रूरी नहीं है, वो डायरेक्ट ऑनलाइन अपना अकामा को रिन्यूअल करवा सकते हैं। Bangladeshi expats can renew their residency without submitting fingerprint. तो दोस्तों बांग्लादेशी के लिए ये एक बहुत ही अच्छा अपडेट है। कुवैत से अगली अपडेट लेटेस्ट कोविड 19 का रिपोर्ट। दोस्तों पिछले दिन कुवैत के अंदर 4232 केस आया है, जो कि पहले से काफ़ी कम है। उनके साथ ही यहाँ पे दो डेथ भी हुआ है और साथ ही 4712 रिकवरी हुआ है। इस टाइम काफ़ी इम्प्रूव है, बहुत ही कम हो गया है कुवैत के अंदर कोविड 19 का केस। उनके साथ ही बता दें कि कोई भी नया guidelines जारी नहीं किया गया है कुवैत के अंदर। जो भी प्रवासी डिपार्चर है यानी कि जाने वाले हैं, अराइविंग हैं, उनके लिए कोई भी दिक्कत नहीं है, नॉर्मल है। तो दोस्तों ये कुवैत से कुछ अपडेट था। कुवैत से सभी खबर के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों कुवैत से अगली अपडेट के साथ। साथ।